Baba Bageshwar Dhirendra Shastri Ram Mandir के मुद्दे पर खुलकर बोले। उन्होंने कहा कि राजीव गांधी ने Ram Mandir का ताला खुलवाया था तो इसके लिए वो धन्यवाद के पात्र हैं। हम किसी के समर्थक नहीं हैं, हम तो राम के समर्थक हैं। कांग्रेस समेत कई विपक्षी दल BJP पर Ram Mandir से राजनीतिक लाभ लेने के आरोप लगा रही है। एक बातचीत के दौरान जब bageshwar dham के महंत धीरेन्द्र शास्त्री से सवाल किया गया तो उन्होंने भी अपनी प्रतिक्रिया इस प्रकार दी। आइए जानते हैं धीरेन्द्र शास्त्री ने इंटरव्यू के दौरान क्या कुछ कहा। पंडित धीरेन्द्र शास्त्री से सवाल किया गया कि BJP Ram Mandir का लाभ ले रही है, इस पर baba bageshwar ने कहा, BJP राजनीति कर रही है या नहीं ये मैं नहीं कह सकता। राजीव गांधी ने Ram Mandir का ताला खुलवाया था, इस पर उन्होंने कहा कि वो धन्यवाद के पात्र हैं, हम किसी के समर्थक नहीं हैं, हम तो राम के समर्थक हैं। इसके आगे पंडित धीरेन्द्र शास्त्री ने कहा, देश का हिंदू बदल रहा है।
शास्त्री जी, एक राजनीतिक सवाल है, क्योंकि 2024 में लोकसभा के चुनाव भी होने हैं, Ram Mandir का निर्माण हो रहा है, ये आकलन है कि इसका प्रभाव भी रहेगा लोकसभा के चुनाव पे। आपको क्या लगता है, भारतीय जनता को जो वोट देने जाएगी, क्या उसको नरेंद्र मोदी को एक और चांस देना चाहिए?
हम राजनीति पर टिप्पणी तो नहीं करते, न राजनेता पर टिप्पणी करते। जो राष्ट्रहित की बात कर रहा, राष्ट्रहित के लिए बोल रहा, राम राज्य की स्थापना के लिए जी रहा, ऐसे व्यक्ति को भारत के संपूर्ण वोटरों को स्वविवेक के साथ अपनी मति के अनुसार वोट देना चाहिए। अब किसको देना चाहिए ये तुम्हारा विवेक, हमारे कहने से आपको वोट देना नहीं। और हम राजनीति पर टिप्पणी करके काय को बेफिजूली में फंसे।
लेकिन कुछ लोग ये राय रखते हैं कि शास्त्री जी पर्ची निकालते हैं तो राहुल गांधी और कांग्रेस की भी कभी पर्ची निकाल करके बता दें कि भाई।
देखो साहब, हम पर्ची निकालते हैं मानव जीवन की दैहिक दैविक भौतिक समस्याओं के समाधान के लिए। सबको आना चाहिए, जिन्हें निकलवानी है वो आए।
अपना अधिकार समझ जाएँ, हिंदू बेटियों के साथ घटना न हो। जागे हिंदू का मतलब किसी को भगाना नहीं है, जगाना है। जो पहले हिंदुओं के साथ हो चुका है, आगे वह सब न हो। वहीं Ram Mandir की प्राण प्रतिष्ठा को लेकर उन्होंने कहा कि पूरे देश में इसको लेकर दीपावली सा माहौल है। वहीं उन्होंने ये भी कहा कि कई पीढ़ियों को इस अवसर को देखने के लिए तरस रही है।